Hello friends, welcome to Surtidesigner. तो फ्रेंड्स, इस blouse की कटिंग जो है वो मैंने आपके साथ शेयर की है। अगर आपने वो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक है, वहाँ पर जाकर आप इसे देख सकते हैं। तो चलिए अब हम इसकी स्टिचिंग को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले प्रिंसेस कट वाले पार्ट को लाइनिंग के साथ स्टिच कर लिया है और इस पार्ट को भी लाइनिंग के साथ स्टिच कर लिया है। अब हमें प्रिंसेस कट वाले पार्ट को स्टिच करना है। ये देखिए, तो इस तरीके से हमने इसे स्टिच किया। दूसरा पार्ट भी स्टिच करेंगे। नीचे के साइड पट्टी लगानी है। पट्टी की जो विड्थ है वो हमने टू इंच की रखी है। एक स्टिच हमें पट्टी के ऊपर से करना है। पट्टी को अंदर की साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। तो देखिए, हमने इसको स्टिच कर लिया। अब हमें यहाँ पे नेक को स्टिच करना है। तो क्रॉस में हम पट्टी कट करेंगे Lining Fabric की और डबल करते हुए नेक पर स्टिच करना है। कॉर्नर निकालते हुए शेप देना है। कट लगा लेना है पूरे ही नेक पर और एक स्टिच हमें पट्टी के ऊपर से कर लेना है। पट्टी को अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। तो देखिए, यहाँ पर हमने इसको स्टिच कर लिया है। अब हमें यहाँ पर लेस लगा लेनी है। तो यहाँ पर मैंने ये ब्राउन कलर की ही लेस यूज़ की है। ये देखिए, इस तरीके से हमें लेस को लगाना है और साइड से एक स्टिच और करना है लेस पर। तो जो लेस है हमारी वो अच्छे से सेट हो जाएगी। ये देखिए, इस तरीके से नेक को कंप्लीट कर लिया। बैक पार्ट को भी लाइनिंग के साथ स्टिच कर लिया है। अब यहाँ पर हमें हुक की पट्टी लगानी है। तो Lining Fabric को इस तरह से स्टिच कर लेना है। एक स्टिच हम पट्टी के ऊपर से करेंगे। इसको अंदर की साइड फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेना है। तो हुक की पट्टी कंप्लीट हो गई है और अब हम आई की पट्टी लगाएंगे। तो इसे विड्थ में हमने ढाई इंच लिया है। एक साइड से हम इसे फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे।
और इसको यहाँ पर इस तरह से रखते हुए स्टिच कर लेना है। एक बार और फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। ये देखिए तो हमने इसको स्टिच कर लिया है। साइड से एक स्टिच और कर लिया तो आई की पट्टी भी हमारी कंप्लीट हो गई है। बैक टक्स लगा लेना है, जिसकी लेंथ हम फोर इंच रखेंगे। और जिसे हमने फ्रंट वाले नेक पर नीचे के साइड पर पट्टी लगाई थी और नेक पर पट्टी लगाई थी और लेस लगाई थी, वैसे ही यहाँ पर भी कर लेना है हमें। तो देखिए यहाँ पर हमने लेस को भी लगा लिया है, नीचे के साइड पट्टी भी लगा ली है। अब ये हमारी स्लीव्स है तो स्लीव्स का ये अपर पार्ट है, शोल्डर के साइड वाला, क्योंकि यहाँ पर हमने इसमें कट लगाया था। अब हमने यहाँ पर डेढ़ इंच की Lining Fabric की ये पट्टी ली है, सिंगल लगाना है इसको, और एक स्टिच हम पट्टी के ऊपर से करेंगे। आ, मुझे यहाँ पे थोड़ी सी पट्टी एक्स्ट्रा दिख रही है क्योंकि हमें इलास्टिक के बराबर की ही यहाँ पर पट्टी चाहिए। तो जो एक्स्ट्रा पट्टी है उसको हम कट करेंगे और अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। तो इस तरीके से फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेना है। और नीचे के साइड भी हमें सेम इसी तरीके से पट्टी को लगाना है। तो देखिए यहाँ पर ये जो इलास्टिक है वो मैंने यहाँ पर इलास्टिक ली है अपर ले अपर पार्ट के लिए, जो शोल्डर है हमारा उसके लिए, तो इसे मैंने सेवन इंच लिया है। और इस तरीके से हमें सेफ्टी पिन की हेल्प से इसके अंदर इसको इस तरीके से डालना है इलास्टिक को। और देखिए यहाँ से हम इसे स्टिच करेंगे ताकि यहाँ से निकले ना। ये देखिए तो स्टिच कर लिया। अब यहाँ पर हमें इसे दूसरे साइड से निकाल देना है और यहाँ पर भी हमें स्टिच कर लेना है। तो देखिए अगर यहाँ पर आपके पास Fabric हो तो आप यहाँ पर ऊपर के साइड पर गैदरिंग्स इसमें ज़्यादा डाल सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से तो हमने इसको सेट कर लिया। तो देखिए हमने यहाँ पर नीचे के साइड भी पट्टी को लगाना है, तो सेम ऊपर वाली जो पट्टी लगाई थी वैसे ही हम यहाँ पर भी लगाएंगे।
और यहाँ पर हमें जो इलास्टिक लेनी है तो स्लीव्स राउंड है हमारा यहाँ पर 11 इंच, तो उसमें हमें टू इंच माइनस करके लेना है। तो हम यहाँ पर जो इलास्टिक ले रहे हैं वो नाइन इंच की ले रहे हैं। ये देखिए, तो यहाँ पर भी हमने पट्टी को लगा लिया और इसमें इलास्टिक भी इंसर्ट कर ली है। अब यहाँ पर हमें हाफ़ इंच का शोल्डर को डाउन कर लेना है, आर्म होल को डाउन कर लेना है, सॉरी आर्म होल को हम इस तरीके से कट करेंगे ताकि हमारे यहाँ पे आर्म होल पर फिनिशिंग आ जाए। अब देखिए जो हमारी स्लीव्स है उसको हमें यहाँ पर रखना है और प्लेन साइड जो रहता है ना वहाँ पर हमें इसे स्टिच करना है, क्योंकि इलास्टिक जो लगाई थी वो हमारे शोल्डर पर रहेगी। ये देखिए इस तरीके से हमने इसे स्टिच किया। जो हमारी फिटिंग वाली साइड थी ना वहाँ से हमें इसे स्टिच करना है। ये देखिए इस तरीके से प्लेन साइड पर हम इसे स्टिच करेंगे आर्म होल पर। ये देखिए इस तरीके से। तो ये हमने स्टिच कर लिया, अब सेंटर पर पिन अप कर लिया। साइड से हम इसे स्टिच करेंगे। साइड से स्टिच किया है, साइड का जो एक्स्ट्रा Fabric है उसको कट करेंगे। एक स्टिच हम इसको उल्टा करके करना है, एक पैर का मार्जिन रखते हुए। अब यहाँ पर सेंटर से चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्किंग करनी है। यहाँ पर वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है, यहाँ पर स्लीव राउंड ले लेना है और इस तरीके से फिटिंग लगा लेनी है। दूसरे साइड भी फिटिंग लगाएंगे। तो फ्रेंड्स हमारे ये blouse बनकर कंप्लीट हो गया है। तो कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सबस्क्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.